नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं मुकेस हेल्प दोस्तों आज की इस बीडियो में हम चलेंगे हरिद्वार के प्रसिद और प्राचीन मंदिर में जिसका नाम है दछिड काली मंदिर जो की हरिद्वार के प्रसिद मंदिरों में से एक है दोस्तो अब हम चंडी पूल पहुँच चुके हैं थोड़ी देर में मंदिर तक पहुचने वाले हैं सामने दिख रहे नील परवत के पास ये मंदिर इस्थित है नील परवत सिखर में हरिद्वार का एक और प्रसिद मंदिर है जिसे चंडी देवी मंदिर कहते हैं मैं आपको बता दूँ दच्छिड काली मंदिर चंडी देवी मंदिर की तरह परवत सिखर पर नहीं है बलकि प्लेन इस्थान में है अब हम मंदिर में पहुँच चुके हैं दच्छिड काली मंदिर पौराणिक सिद्पीट इस्तल है जहां पर माकाली बिराजमान है आज मैं आपको इस बीडियो के माध्यम से पूरा मंदिर परसर दिखाऊंगा माकाली के दर्शन करेंगे और मंदिर के पौराणिक महत्त को भी जानेंगे इसलिए बीडियो को अंध तक जरूर देखें और अच्छी लगे तो बीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तो इससे पहले सुरू करें मेरी आपसे एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हरिद्वार, चारधाम और उत्राखन के धार्मिक और परेटन इस्तल की वीडियो और जानकारी पाना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दे दोस्तो इंस्टाग्राम में भी फॉलो जरूर करें ताकि आप अपने सवाल पूँच सकें अब सुरू करते हैं दच्छिड काली मंदिर हरिद्वार के प्रिशिद मंदिर चन्डी देवी मंदिर के पैदल मार्ग के पास इस्तित है मानता है कि दच्छिड काली मंदिर में भक्तों की हर मनो कामना पूर होती है इस मंदिर में मा का मुख दच्छिड की ओर नहीं है बलकि पूरब की ओर है लेकिन गंगा यहां दच्छिड की ओर बहती है इसलिए इस पीट को दच्छिड काली पीट के नाम से जाना जाता है दोस्तो भारत में ऐसी तीन जगे हैं जहाँ पर गंगा उत्तर से दच्छिड की ओर बहती है जिन में से एक स्थान ये भी है आप यहाँ पर गंगा नदी को देख सकते हैं जिसकी धारा दच्छिड दिशा की ओर है दोस्तो अब आगे चलते हैं और मा काली के दर्शन करते हैं आप देख सकते हैं मा काली को सनिवार का दिन बहुत प्री है यहाँ पर प्रसाद के रूप में नारियल गुलाब पुस्प काला जामुन चड़ता है दोस्तो कहा जाता है कि इस मंदिर की खोज भगवान सिव के अनन भत आदि गुरु काम राज ने की थी इस पीट की स्थापना बिक्रम संवत 351 में हुई इस्थानी जानकार बताते हैं कि मंदिर की स्थापना बाबा कामराज गुरू ने की थी कहते हैं कि काली मा ने उन्हें स्वपन में इस मंदिर की स्थापना करने का निर्देश दिया था इस पवित्र मंदिर के बारे में कहा जाता है कि माकाली का ऐसा मंदिर या तो कोलकटा में है या फिर यहां हरिद्वार में है नौरात्रों के दोरान इस मंदिर में विशेष पूजा अरचना की जाती है और सिर्धालू की बहुत ज़्यादा भीड होती है दोस्तो इस पौराडिक सिद्ध पीड इस्तल का वर्णन इसकंद पुराण में किया गया है इस पीड की रच्छा स्वयम भैरो करते हैं अस्टमी की रात्र यहाँ पर विशेश यग्ग का आयोजन होता है दोस्तो मंदिर सहर से बाहर होने के कारण यहाँ का माहोल कापी सांत है इस मंदिर के एक और नील परवत वहीं दूसरी और मागंगा की नील धारा इस मंदिर के महत्त को और भी बढ़ा देती है इस मंदिर के पास कई अच्छे स्थान और मंदिर हैं जैसे चंडी देवी मंदिर, नीले स्वर महादेव मंदिर, चंडी घाड़ अगर इन स्थानों की वीडियो को देखना चाहते हैं तो सभी वीडियो मेरे चैनल में मिल जाएंगी आप वहाँ से देख सकते हैं या फिर इस वीडियो के खतम होने पर वह वीडियो स्क्रीन में आ जाएगी आप वहाँ से क्लिक करके देख पाएंगे दोस्तों अब बात करते हैं कि मंदिर तक कैसे पहुँचे तो यहां तक पहुँचना बेहत आसान है अगर आप हरिद्वार रेलवे इस्टेशन या बस स्टैंड में है तो वहाँ से आटो के द्वारा 20 मिनट में पहुचा जा सकता है अगर आप हरकी पौडी में है तो वहाँ से भी आटो के द्वारा 15 मिनट में पहुँच सकते हैं इन तीनों स्थान से मंदिर तक की दूरी लगभग 5 किलो मीटर है दोस्तो मुझे विश्वास है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दे अगर वीडियो से सम्मंदित कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं अगर आप हरिद्वार और चारधाम की वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दे फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में आप अपना ख्याल रखें जै हिंद जै माता दी